Hello friends, welcome back to @mansistudychannel। दोस्तों आज है 19 नवंबर 2023 और 19 नवंबर 2023 से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है। आप सभी लोग सुबह सात बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए, इससे आपकी तैयारी Current Affairs में बेहतर होने वाली है और आगे आने वाले सभी एग्जामों में आप Current Affairs में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे पाएंगे। चलिए देरी ना करते हुए आज के पहले क्वेश्चन पर आते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा है, माउंट एवरेस्ट के पास 21,500 मीटर से स्काई ड्राइव करने वाली पहली महिला कौन बनी है? Who has become the first women to sky dive from 21,500 feet near Mount Everest? First option है अरुणिमा सिन्हा, सेकेंड ऑप्शन है शीतल महाजन, थर्ड ऑप्शन है कृष्णा पुरी, फोर्थ ऑप्शन है अदिति अशोक। जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number B Sheetal Mahajan. ठीक है दोस्तों, चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। भारतीय स्काई ड्राइवर शीतल महाजन ने दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट के सामने 21,500 फीट की ऊंचाई से हेलीकॉप्टर से छलांग लगाकर स्काई ड्राइव करने वाली पहली महिला बन गई हैं, जिसके बाद वह 17,444 फीट की ऊंचाई पर काला पत्थर चोटी पर उतरी। वह एक प्रसिद्ध भारतीय स्काई ड्राइवर हैं जिनके पास कई स्काई ड्राइविंग रिकॉर्ड हैं और 2001 में चौथे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। ठीक है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों एग्जाम के नजरिए से। आप सभी लोग इन सभी पॉइंटों को अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है दोस्तों, सहारा समूह के संस्थापक कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? Who was the founder of Sahara Group who passed away recently? First option है सुब्रत रॉय, सेकंड ऑप्शन है सुदर्शन रॉय, थर्ड ऑप्शन है राणा कपूर, फोर्थ ऑप्शन है अभिनंदन आनंद। जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा।
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number A Subrata Roy. ठीक है दोस्तों, चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। सहारा इंडिया ग्रुप के प्रमुख सुब्रत रॉय का मुंबई के एक निजी अस्पताल में निधन हो गया। वे 75 वर्ष के थे। सहारा समूह ने एक बयान जारी कर बताया कि वे हाइपरटेंशन और डायबिटीज जैसी बीमारियों से लड़ रहे थे और कार्डियक अरेस्ट के कारण उनका निधन हुआ। सुब्रत रॉय का जन्म 10 जून 1948 को बिहार के अररिया में हुआ था। सहारा इंडिया की स्थापना 1978 में हुई थी। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर से शुरू किया गया था। अरबिया अररिया में बिहार का सबसे पहला ब्रांच खोला था। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है दोस्तों, किस शहर में नौवां भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव आईआईएसएफ आयोजित किया जाएगा? In which city will the ninth India International Science Festival IISF be held? First option है कानपुर, सेकंड ऑप्शन है देहरादून, थर्ड ऑप्शन है फरीदाबाद, फोर्थ ऑप्शन है जयपुर। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, किस शहर में नौवां भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव आयोजित किया जाएगा? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी फरीदाबाद में। ठीक है दोस्तों, चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव आईआईएसईएफ एस एफ 2023 का नौवां संस्करण 17 से 20 जनवरी 2024 तक हरियाणा के फरीदाबाद में आयोजित किया जाएगा। भारत का मेगा विज्ञान मेला फरीदाबाद में Translational Health Science and Technology Institute और जैव प्रौद्योगिकी विभाग के क्षेत्रीय जैव प्रौद्योगिकी केंद्र के परिसर में आयोजित किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, आईसीसी के हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर कौन बनी है? Who has become the first Indian women cricketer to be inducted into ICC Halls of Fame? First option है डायना एडुलजी, सेकेंड ऑप्शन है अंजुम चोपड़ा, थर्ड ऑप्शन है मिताली राज, फोर्थ ऑप्शन है पूनम यादव। जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number A Diana Edulji. ठीक है दोस्तों, चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। पूर्व भारतीय कप्तान डायना एडुल्जी पहली भारतीय महिला क्रिकेटर बन गई हैं जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी ने अपने हॉल ऑफ फेम में शामिल किया है। उनके साथ भारत के पूर्व सलामी बल्लेबाज वीरेंद्र सहवाग और श्रीलंका के अरविंद डिसिल्वा को भी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। डायना ने 1976 से उन्नीस सौ तिरानवे के बीच भारत के लिए चौवन मैच खेले और 100 से अधिक विकेट हासिल किए थे। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है दोस्तों, किसी एक विश्व कप संस्करण में सर्वाधिक रन बनाने का रिकॉर्ड किस खिलाड़ी ने बनाया है? Which player has made the record of scoring most run in a single World Cup edition? First option है विराट कोहली, सेकेंड ऑप्शन है डेविड वार्नर, थर्ड ऑप्शन है ग्लेन मैक्सवेल, फोर्थ ऑप्शन है रोहित शर्मा। बताइएगा फ्रेंड्स, किसी एक विश्व कप संस्करण में सर्वाधिक रन बनाने का रिकॉर्ड किस खिलाड़ी ने बनाया है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number A Virat Kohli ने। ठीक है दोस्तों, चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। आईसीसी पुरुष वनडे क्रिकेट विश्व कप 2023 भारत में आयोजित किया जा रहा है। भारत के स्टार बल्लेबाज विराट कोहली किसी एक वर्ल्ड कप में सर्वाधिक रन बनाने का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। कोहली वर्तमान में क्रिकेट विश्व कप 2023 में सर्वाधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी हैं। 10 मैचों में 711 रन के साथ कोहली ने एक संस्करण में सर्वाधिक रनों के सचिन तेंदुलकर के रिकॉर्ड को भी पीछे छोड़ दिया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्सरसाइज मित्र शक्ति 2023 का आयोजन भारत और किस देश के साथ किया जा रहा है? Joint military exercise Exercise Mitra Shakti 2023 is being organized with India and which country? First option है यूएसए, सेकंड ऑप्शन है फ्रांस, थर्ड ऑप्शन है जर्मनी, फोर्थ ऑप्शन है श्रीलंका। बताइएगा फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर।
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी श्रीलंका। संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्सरसाइज मित्र शक्ति 2023 का आयोजन भारत और श्रीलंका के साथ किया जा रहा है। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। भारत श्रीलंका संयुक्त सैन्य अभ्यास मित्र शक्ति 2023 का नौवां संस्करण गुरुवार को औतपुणे में शुरू हुआ। अधिकारी ने बताया कि इसके अलावा army martial arts routine, combat reflex shooting और योग भी अभ्यास का हिस्सा होंगे। रक्षा मंत्रालय ने कहा है कि अभ्यास मित्र शक्ति 2023 में ड्रोन के इस्तेमाल और हेलीकॉप्टरों के अलावा ड्रोन रोधी प्रणालियों का भी अभ्यास किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है friends, voice of global south summit के दूसरे संस्करण की मेजबानी कौन सा देश करेगा? Which country will host the second edition of voice of global south summit? First option है बांग्लादेश, सेकेंड ऑप्शन है भारत, थर्ड ऑप्शन है थाईलैंड, फोर्थ ऑप्शन है मलेशिया। बताइएगा फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी भारत। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। Voice of global south summit के दूसरे संस्करण का आयोजन भारत की मेजबानी में किया जाएगा। शिखर सम्मेलन भारत की अध्यक्षता के दौरान जी ट्वेंटी बैठकों के लिए नए निर्णयों को वैश्विक दक्षिण के देशों के साथ साझा करने पर केंद्रित होगा। Voice of global south summit के पहले संस्करण की मेजबानी इस साल जनवरी महीने में भारत ने वर्चुअल फॉर्मेट में की थी। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, भारतीय रेलवे ने किसके सहयोग से भारत गौरव पर्यटक ट्रेन की शुरुआत करने जा रहा है? With whose collaboration is India Railways going to launch Bharat Gaurav tourist train? First option है नीति आयोग, सेकंड ऑप्शन है पर्यटन मंत्रालय, थर्ड ऑप्शन है आईआरसीटीसी, फोर्थ ऑप्शन है मेक माई ट्रिप। बताइएगा फ्रेंड्स, भारतीय रेलवे ने किसके सहयोग से भारत गौरव पर्यटक ट्रेन की शुरुआत करने जा रहा है?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number C I R C T C के सहयोग से। ठीक है दोस्तों, चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। भारतीय रेलवे ने आईआरसीटीसी के सहयोग से भारत गौरव पर्यटक ट्रेन की शुरुआत करने जा रहा है। देखो अपना देश और एक भारत श्रेष्ठ भारत पहल को बढ़ावा देने के लिए इसकी शुरुआत की जा रही है। यह ट्रेन छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस से प्रस्थान करते हुए सर्कुलर मार्ग मुंबई, पुणे, शोलापुर, गुतकल, रेनीगुंटा, रामेश्वरम, मदुरै, कन्याकुमारी, कोचुवेली जैसे प्रतिष्ठित स्थलों को कवर करेगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, राष्ट्रीय प्रेस दिवस मनाया जाता है। National press day is celebrated. First option है थर्टीन नवंबर को, सेकंड ऑप्शन है फोर्टीन नवंबर को, थर्ड ऑप्शन है फिफ्टीन नवंबर को और फोर्थ ऑप्शन है सिक्सटीन नवंबर को। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, राष्ट्रीय प्रेस दिवस कब मनाया जाता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी, 16 नवंबर को राष्ट्रीय प्रेस दिवस मनाया जाता है। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। भारत में हर साल 16 नवंबर को राष्ट्रीय प्रेस दिवस मनाया जाता है। यह दिन भारतीय प्रेस परिषद की स्थापना के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, जो देश में समाचार मीडिया के लिए एक नियामक संस्था के तौर पर काम करती है। इस दिन लोकतंत्र में स्वतंत्र प्रेस के महत्व के बारे में बात की जाती है। मीडिया के सामने आने वाली चुनौतियों और नैतिक पत्रकारिता की आवश्यकता को उजागर करने के लिए इस दिन देश भर में विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन लिखा है फ्रेंड्स, किस देश में एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग एपीईसी शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है? In which country has the Asia Pacific Economic Cooperation APEC summit been held? First option है भारत, सेकंड ऑप्शन है अमेरिका, थर्ड ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया, फोर्थ ऑप्शन है जापान। जल्दी से बताइएगा फ्रेंड्स, किस देश में एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग एपीईसी शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर बी अमेरिका में। ठीक है दोस्तों, चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। कनाडा के प्रधानमंत्री कार्यालय के एक बयान के अनुसार जस्टिन ट्रूडो ने 8 नवंबर को घोषणा की थी कि वह 15 से 17 नवंबर 2023 तक सैन फ्रांसिस्को संयुक्त राज्य अमेरिका की यात्रा करेंगे और एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग नेताओं की बैठक में भाग लेंगे। एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग शिखर सम्मेलन की मेजबानी अमेरिका करने जा रहा है। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स भी आप लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़े होंगे। और ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोग अपनी कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा। इससे आप लोगों को कभी भी कोई भी क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज होती हैं तो आप लोग उसको देख के अपनी क्वेरीज दूर कर सकती हैं। दोस्तों अगर क्लास अच्छी लगी हो फ्रेंड्स तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और आपके अपने चैनल @mansistudychannel को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much friends.